Hello my dear students, एक बार फिर से आपका स्वागत करूंगा। और जैसा कि क्लास ट्वेल्थ का फाइन आर्ट्स का फाइनल पेपर अभी भी पेंडिंग है, 27 को है, तो मैंने कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए सर्च किए हैं ताकि वो आपको हेल्प करेंगे आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस में। और ये फाइनल रिवीजन भी आप बोल सकते हो। और RAJASTHANI SCHOOL OF ART की इससे पहले एक वीडियो दे चुका हूँ जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। और साथ में अगर आप मेरी पर्सनल लाइफ को देखना चाहते हैं तो आप तरन सर व्लॉग्स यानी जो कि मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल है उस पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how do a portrait और illustration of any story और a scene from a daily life related to miniature painting. वैसे जनरली देखिए तो यहाँ पर तो मैंने मिनिएचर Painting बोला है, लेकिन वो जो एक पोर्ट्रेट है या एक इलस्ट्रेशन है किसी भी स्टोरी की या एक सीन जो एक डेली लाइफ से लिया गया है वो किसी भी चीज़ से किस तरह कनेक्ट हो सकता है हम ये भी पूछ सकते हैं। लेकिन यहाँ तो मिनिएचर Painting है तो यहाँ राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो ये एक्चुअल में, अ, द मोस्ट कॉमन थीम्स हैं जो मिनिएचर Painting में हाईलाइट किए गए हैं थ्रू अ पोर्ट्रेट और इलस्ट्रेशन ऑफ एनी स्टोरी या फिर कोई भी सीन। जैसा कि आपको पेंटिंग्स के नेम्स के थ्रू पता लग जाएगा कि हाँ वाकई जो है ये थीम्स हैं जो प्रेजेंट किए गए हैं यहाँ पर। तो यहाँ राइट आंसर जाता है ऑप्शन ए। अब चलते हैं क्वेश्चन, अ, टू के लिए। क्वेश्चन टू में देखिए अंडर द पाला किंग्स, अगर हम पाला किंग्स की बात करें, mostly religious paintings specially Buddhist manuscripts are illustrated on talpatras. अब यहाँ पर जो हैं पाला किंग्स हैं वो कहाँ के हैं आपको ये बताना है एक्चुअल में, अ, because, अ, आपको अगर उनका जो डेजिग्नेटेड प्लेस नहीं पता तो इसका मतलब क्या है कि आपकी इंफॉर्मेशन इनकम्प्लीट है और बोर्ड में इस बार आपको किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हम कहेंगे जो अंडर द पाला किंग्स जो कि कहाँ के रहने वाले थे, तो यहाँ पर जो राइट आंसर आना चाहिए वो क्या आएगा, यस राइट आंसर है जो पाला किंग्स थे बंगाल की, तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर है। तो बाकी तो स्टेटमेंट बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड गिवन है, और लेकिन आपको उनकी जो रहने की जगह वो बतानी थी, तो राइट आंसर ऑप्शन डी है बंगाल। ऐसे ही क्वेश्चन थ्री देखिए, dash styles are seen chiefly in bronze sculpture and palm leaf paintings. अब इस तरह के स्टाइल आपको देखने में मिलेंगे बेसिकली, और कौन सी जगह पे जो है, अ, वो हैं आपके, अ, ब्रॉन्ज स्कल्पचर में या पाम लीफ पेंटिंग्स में। तो ये एक, अ, कांगड़ा स्कूल हो सकता है या पाला स्कूल हो सकता है या फिर द वेस्टर्न स्कूल हो सकता है या फिर बूंदी। तो यहाँ राइट आंसर क्या है, यस हम कहेंगे जो पाला स्टाइल्स हैं they are seen chiefly in bronze sculpture and palm leaf paintings, तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के लिए, the perfection of wisdom is written in. अब अगर ये देखिए कि ये एक वर्क है और कितना बड़ा वर्क है उसकी आपको टोटल नंबर ऑफ लाइंस बतानी है, कितनी लाइंस में लिखा गया है the perfection of wisdom.
तो here the right answer is yes option D है, 8000 लाइंस में लिखी गई ये एक बुक है, एक वर्क है द परफेक्शन ऑफ विजडम। और, um, ये एक एग्जाम्पल है पाम लेड, uh, मैन्यूस्क्रिप्ट्स का। मैन्यूस्क्रिप्ट्स तो आपको पता ही होगा, जो हैंड रिटन कुछ भी होता है, illustrated in the Pala style in Ashta Sahasrika और द परफेक्शन ऑफ विजडम। तो it was executed in the monastery of Nalanda in the reign of Pala kings, जिनका नाम है रामपाल। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 के लिए। So Jainism was patronised by the kings. अब आपको ये बताना है कौन से वो राजा थे जिनके, अ, राज्यकाल में जैनिज्म को पेट्रोनाइज किया गया, संरक्षण दिया गया, वो कौन सी डिनेस्टी के राजा थे। Who ruled Gujarat and parts of Rajasthan and Malwa. तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे दिया उनके बारे में, जिन्होंने गुजरात पे रूल किया या फिर, अ, पार्ट्स ऑफ राजस्थान और मालवा, यहाँ पर भी उन्होंने रूल किया। तो यहाँ राइट आंसर क्या आना चाहिए, वो कौन सी डिनेस्टी थी? यस, राइट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए, वो चालुक्य डिनेस्टी के राजा थे। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 के लिए, लेकिन इससे पहले थोड़ी सी इंफॉर्मेशन हो रहा है। जो वेस्टर्न स्टाइल ऑफ Painting है, it prevailed in the region of, uh, Gujarat, Rajasthan and Malwa, and the highlights of the school are the paintings of the Jaina caves at Ellora. जो पेंटिंग्स हैं जैना केव्स की एलोरा पे, ये इसका बहुत बड़ा एक एग्जाम्पल है। क्वेश्चन 6 है द कल्प सूत्रा एंड, अब सेकंड जो एक और जो क्रिएशन है, two very popular Jain text है, were repeatedly written and illustrated with paintings. तो you have to tell the second one. मैंने एक तो मेंशन कर दी कल्प सूत्रा, तो सेकंड कौन सी है वो आपको नेम यहाँ पर देना है। तो उसका जो राइट नाम है वो क्या है? यस, ऑप्शन बी हम कहेंगे कालकाचर्या कथा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है, जो कि बहुत पॉपुलर जैन टेक्स्ट हैं, were repeatedly written and illustrated with paintings. Option B यहाँ राइट है। क्वेश्चन नंबर 7 है what may be called a unique feature of the Rajasthani paintings. Rajasthani paintings का यूनिक फीचर क्या कहा जा सकता है? तो ऑप्शंस हैं और इन ऑप्शंस को रीड करने के बाद आप बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। देखिए जो राजस्थानी पेंटिंग्स में वहाँ पर आपको एक यूनिक फीचर, तो ऑफ कोर्स इसका मतलब आपको मैक्सिमम Painting में वो चीज़ मिलेगी, इसलिए कोई उसको यूनिक फीचर बोला गया है। तो वो एक्चुअल में है emotional thought and aesthetic sentiments of Indian life, जो है ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। जो इमोशनल थॉट है, जो एस्थेटिक सेंटिमेंट्स हैं, एस्थेटिक क्या होता है, जो, अ, जैसे आपके अंदर अगर एस्थेटिक सेंस है तो you can see the beauty of each and everything, अगर वो आपके पास सेंस है तो यही चीज़ जो है राजस्थानी पेंटिंग्स का एक यूनिक फीचर है। ऑप्शन ए करेक्ट है यहाँ पर। क्वेश्चन 8 देखिए, द ओल्डेस्ट मैन्यूस्क्रिप्ट्स ऑफ, अब जैसे इनकी बात करें जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं, they show traces of Apabhramsha style, identify the painting. तो आपको अब Painting का जो आइडेंटिफिकेशन करनी है कि किस Painting की यहाँ बात की गई है। The oldest manuscripts of, yes वो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं मेवाड़ की, जैसे सुपासनाचरियम एंड Suparsanatham. They show traces of Apabhramsa style. तो यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन बी मेवाड़, यानी द मैन्यूस्क्रिप्ट्स ऑफ मेवाड़। ये क्वेश्चंस थोड़े से डिफरेंट हैं क्योंकि देखिए सभी के सभी क्वेश्चंस आपको आर्टिस्ट या Painting वाले नहीं पूछे जा सकते, तो मैंने थोड़ा डेप्थ में इन क्वेश्चंस को लिया है आपके लिए। द एस्टेट, अगर एस्टेट की बात करें यानी जागीर, which was inherited by Krishan Singh, the eight son of Raja Uday Singh of Jodhpur is known as, उसको जो है, अ, किस नाम से जाना जाता है जो एस्टेट उनके पास थी राजा कृष्ण सिंह के पास। तो of course I think so आपको थोड़ा सा नाम से क्लियर हो चुका होगा क्योंकि, अ, we are talking about Raja Krishan Singh, तो उस स्टेट का नाम है किशनगढ़। यस, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 के लिए। Who among the following is also known as Nagari Das? Nagari Das के नाम से किसे जाना जाता है? ये तो एक सीधा क्वेश्चन मैंने आपसे पूछ लिया। तो नगरी दास के नाम से जो फेमस हैं वो है राजा सावन सिंह। ऑप्शन बी यहाँ पर right answer. And he was also a good poet, और साथ में उनके बारे में कहा जाता है कि devotee of Krishna, being follower of Vallabh sect. अब आपसे वल्लभ सेक्ट यानी उनका, अ, ये भी पूछा जा सकता है कि वो किसको, अ, उनका डिवोशन किसकी तरफ ज़्यादा था, कृष्णा की तरफ था और फॉलोअर थे वो वल्लभ सेक्ट के। यस, अब चलते हैं क्वेश्चन 11 के लिए। How Krishna has been presented in Rajasthan art. Rajasthan art में कृष्णा को किस तरह प्रेजेंट किया गया है, तो ये भी एक स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है वैसे, तो आप यहाँ पर मुझे राइट आंसर दे सकते हैं। तो यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे यहाँ राइट आंसर है ऑप्शन बी, उनको एक डिवाइन सोल के तौर पे प्रेजेंट किया गया है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 के लिए। ओनली इन ये जो पेंटिंग्स हैं विमेन हैव बीन डिपिक्टेड। तो देखिए, अ, इन पेंटिंग्स के अंदर विमेन को डिपिक्ट किया गया। अगर राजस्थानी, अ, स्कूल की जो बात करें, जो जितने भी पेंटिंग्स हैं, तो लेकिन कौन से स्कूल में कौन से वो उसमें आती हैं, तो हम बात कर रहे हैं जो राइट आंसर है वो है किशनगढ़ पेंटिंग्स में। Only in Kishangarh paintings women have been depicted. Yes of course ये राइट आंसर है यहाँ पर। क्वेश्चन 13 है, in comparison to other paintings of Rajasthan the dash paintings are larger in size as known as Pichwai. अब देखिए पिछवाई के नाम से भी इनको जाना जाता है, यानी बैक कर्टन के नाम से भी, और ये बड़े साइज की पेंटिंग्स हैं। तो ये कौन सा जो है यहाँ पर राइट आंसर होना चाहिए, तो यहाँ पर बी जो राइट आंसर जाएगा वो है ऑप्शन सी। हम बात कर रहे हैं किशनगढ़ पेंटिंग्स की, जो कि, अ, थोड़े लार्जर साइज में होती हैं और इनको पिछवाई यानी बैक कर्टन के नाम से भी जाना जाता है। अब मैंने थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन दिया है, इस तरह के क्वेश्चंस, अ, दूसरे सब्जेक्ट में पूछे गए हैं, तो आपसे भी एक क्वेश्चन मैंने पूछ लिया कि आइडेंटिफाई करना है आपको Painting के, अ, जो भी Painting यहाँ मेंशन की गई है। This painting is made by an artist, जिसका नाम है Sahibdin from Udaipur and is based on a series of Ramlala paintings. अब यहाँ पर उस Painting का नाम बताइए, बिकॉज ये Painting की डिस्क्रिप्शन है, तो उस Painting का नाम क्या है? यस, उसका नाम है Maru Ragini. Option A, sorry option B right answer है। और ये एक्चुअली उसका ए पार्ट जो है उसको लेकर ये लाइन लिखी गई है। और यहाँ एक और ख़ास बात क्या है, जो प्रोफाइल फेस यानी जो साइड फेस हैं वो दिखाए गए हैं, वो शो किए गए हैं। And this painting has an influence of Mughal art, और इस Painting पर मुगल आर्ट का इन्फ्लुएंस है। अब फिर से आपको आइडेंटिफाई करनी है Painting. ये एक डिस्क्रिप्शन और गिवन है। This illustrated miniature painting is made by an artist जिनका नाम है Nuruddin, based on Hindi poetry of, uh, Rashi Kripiya, Rasika Priya by Keshav Deva. तो ये कौन सी Painting है जो डिस्क्रिप्शन के बेस पे आपको लगता है कि यहाँ राइट आंसर होना चाहिए? तो यहाँ पर जो राइट आंसर, यस, यहाँ राइट आंसर जा रहा है Krishna on swing, option A यहाँ पर करेक्ट है। Now we move to question 16। How many sections are there in Chaugan, Chaugan players में कितने सेक्शंस मेंशन किए गए हैं? तो, अ, अब ये भी एक थोड़ा सा क्वेश्चन ऐसा है जो डीप लेवल का है, तो यहाँ मेंशन किए गए हैं। यस, ओनली 2 लेवल्स हैं, जिसमें एक अपर सेक्शन है, एक लोअर सेक्शन है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 के लिए। It is a descriptive painting with scene from Ramayana when Bharat with his 3 mothers and guru, अब कौन से गुरु की बात की गई है, comes to Chitrakoot to meet Rama. तो अब आपको भरत और उनकी जैसे 3 ब्रदर हैं, मदर हैं, लेकिन यहाँ पर वो किस गुरु से साथ मिले थे, साथ गए थे ताकि वो भगवान राम से मिल सकें। तो ऑप्शंस के बेसिस पे यहाँ पर मुझे बताइए राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो उनके गुरु का नाम क्या था? यस, उनके गुरु का नाम था विश्वामित्र। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। इन्हीं क्वेश्चंस के साथ इस वीडियो को स्टॉप करूंगा, बट इस दिन this is not the end. आपको अभी मैं देने वाला हूँ सभी चैप्टर्स के मिक्स्ड क्वेश्चंस की एक वीडियो, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। सो देखते रहिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। और thank you very much. I wish you all the best for your upcoming board examinations. Have very nice day.